Question number 10 को देखो, let 21 by 20 to the power 100 greater than 100। पहले इसको मान लेते हैं हम लोग, ठीक है। अभी दोनों साइड लॉग लेते हैं, तो log 21 by 20 to the power 100 greater than log 100। तो ये जो 100 है ये सामने आ जाएगा, 100 log 21 by 20 greater than log 100 को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, 10 टू द पावर 2। तो ये हो जाएगा 100 log 21 माइनस लॉग 20, है ना, डिवाइड में है तो माइनस में लिख सकते हैं हम लोग, ग्रेटर देन ये 2 सामने आ जाएगा लॉग 10, लॉग 10 का वैल्यू कितना होता है 1, तो ये हो गया 100। अभी लॉग 21 को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, log 3 into 7 minus log 20 को कैसे लिख सकते हैं हम लोग, 2 टू द पावर 2 इंटू 5, ठीक है, ग्रेटर देन 2 वन जा 2, ठीक है। अभी 100 ये हो जाएगा log 3 plus log 7 minus log 2 to the power 2 minus into plus क्या होगा, minus log 5 greater than 2। 100 log 3 का वैल्यू कितना है, 0.47712, तो अप्रोक्सीमेटली हम लोग 0.48 मान सकते हैं, और लॉग, लॉग 7 का वैल्यू कितना है, 0.8451, तो अप्रोक्सीमेटली 0.85 मान सकते हैं। माइनस ये 2 तो सामने आ जाएगा, और लॉग 2 का वैल्यू कितना है, 0.3010, तो अप्रोक्सीमेटली 0.3 मान सकते हैं, और लॉग 5 का वैल्यू अप्रोक्सीमेटली 0.7 मान सकते हैं, ग्रेटर देन 2। तो ये हो जाएगा 100, ये दोनों को ऐड करने में कितना मिलेगा, ये 13 1 कैरी 12 एंड 1 13, यानी कि 1.33, ये हो जाएगा 0.6 और ये हो जाएगा 0.7 ग्रेटर देन 2। तो नेक्स्ट लाइन में होगा 1.33 माइनस ये कितना हो जाएगा 1.3 ग्रेटर देन 2। अब ये काम करते हैं, यहाँ पे 0 पुट कर देते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन में क्या होगा, 1.33 माइनस 1.30 करने पे कितना आएगा, 0.03 आएगा, ठीक है, ग्रेटर देन 2। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करने में कितना आएगा, 3, है ना, यहाँ पे 100 है ना, तो ये जो डे-, डेसिमल है वो दो डिजिट मूव करेगा, तो यहाँ पे 3 मिलेगा, 3 ग्रेटर देन 2। ये ट्रू है कि नहीं, 3 इज ग्रेटर देन 2, ये ट्रू है, ये ट्रू है यानी कि हम लोग ने जो एज्यूम किया था वो भी सही है। Therefore 21 by 20 to the power 100 is greater than 100। मान लो अगर हम लोग को ऐसा मिलता है 3 इज लेस देन 2, तो ये तो फॉल्स है, है ना, ये तो गलत है क्योंकि 3 तो 2 से बड़ा है, ऐसा आता तो फॉल्स होता, यानी कि हम लोग ने जो एज्यूम किया था वो भी क्या हो जाता है, गलत हो जाता। उस केस में 21 by 20 to the power 100, uh, greater than 100, ये, ये, ये गलत हो जाता है, ये वेरीफाई नहीं कर सकते थे हम लोग, ठीक है, ये वेरीफाई नहीं होता है, ठीक है, समझ में आ गया।
अभी इसको देखो, दोनों साइड लॉग लेते हैं तो log ten to the power eleven greater than log eleven to the power ten, ठीक है। तो ये जो 11 है सामने आ जाएगा 11 log ten greater than ten log 11। अभी लॉग 10 का वैल्यू कितना होता है 1, तो 11 इंटू वन कितना होगा 11 10। अभी लॉग 11, लॉग 11 को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, वन पॉइंट वन इंटू टेन, तो ये फिर से 11 मिल जाएगा। तो नेक्स्ट लाइन में होगा 11 ग्रेटर देन 10, ठीक है, ये हो जाएगा log 1.1 प्लस लॉग 10, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन में होगा 11 ग्रेटर देन 10 लॉग 1.1, ठीक है। इसका वैल्यू हम लोग लॉग टेबल से निकालते हैं, तो इसका वैल्यू लॉग टेबल से, मैं लॉग टेबल देख रहा हूँ, तो लॉग 1.1 का वैल्यू यानी कि लॉग 1.1 का वैल्यू आपका लॉग टेबल में कितना दिया गया है, zero point zero four one four इतना दिया गया है लॉग टेबल में आपका वैल्यू, है ना। ये तो निकालना आता है ना आपको, आपको मेन वैल्यू देखना है, मेन वैल्यू आपको कितना देखना है 11, तो मेन वैल्यू, अ, 11 देखना तो आपको ये, ये वैल्यू मिल जाएगा, यानी कि लॉग 11 का, लॉग 11 का वैल्यू कितना है point zero four one four plus log ten का वैल्यू कितना होता है 1, ठीक है। तो 11 ग्रेटर देन 10 इंटू ये हो जाएगा one point zero four one four, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन में होगा, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना मिलेगा ten point four one four, eleven is greater than this, है ना, ये तो ट्रू है, यानी कि हम लोग ने जो एज्यूम किया था वो भी क्या है, सही है। Therefore ten to the power eleven is greater than log eleven to the power ten. अभी Question number 11 देखो, हम लोग को रेट दिया गया है और अमाउंट कितना होगा, ट्वाइस ऑफ प्रिंसिपल, यानी कि अगर बैंक में आप लोग ने 10,000 रखा होगा ना तो वो कितना हो जाएगा, डबल हो जाएगा, 20,000 हो गया, ठीक है। तो अमाउंट कितना दिया है, ट्वाइस ऑफ प्रिंसिपल, हम लोग को टाइम निकालना है, ठीक है। और कंपाउंड इंटरेस्ट में अमाउंट का फॉर्मूला क्या होता है, A is equal to P one plus R by hundred to the power N, ठीक है। अमाउंट है two P equal to P one plus rate है five by hundred to the power N, ये पी और पी कैंसिल हो गया तो टू इक्वल टू, अभी ये क्या होगा, हंड्रेड इंटू वन कितना होगा, hundred plus five by hundred to the power N, ये हो गया टू इक्वल टू, ये हो गया one zero five by hundred to the power N. Next line में क्या होगा, टू इक्वल टू, ये हंड्रेड के लिए ये जो डेसिमल है कहाँ पे आ जाएगा, दो डिजिट इधर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा one point zero five to the power N. अभी दोनों साइड लॉग लेते हैं तो log two equal to log one point zero five to the power N, तो लॉग टू का वैल्यू कितना होता है, Point three zero one zero equal to ये एन सामने आ जाएगा, N log one point zero five. तो नेक्स्ट लाइन में होगा point three zero one zero equal to N log, इसका वैल्यू कितना होगा, है ना, टेन फाइव। तो देखो आप लॉग टेबल से देखो आप टेन फाइव कितना है value, point zero two one two, point zero two one two. तो एन का वैल्यू कितना मिलेगा हम लोग को, N equal to point three zero one zero by point zero two one two. ये डेसिमल और डेसिमल कैंसिल हो गया तो कितना मिलेगा, three zero one zero by two hundred and twelve. तो टू से काट सकते हैं हम लोग, ये one five zero five, two ten ज़ा ट्वेंटी, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। यानी कि फिफ्टीन हंड्रेड फाइव को वन हंड्रेड सिक्स से डिवाइड करना पड़ेगा, तो वन से करो तो कितना मिलेगा, वन जीरो सिक्स, ये फोर्टी फोर हो जाएगा और ये फाइव और फोर से करते ये फोर हंड्रेड ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ये वन और ये टू, पॉइंट देने से जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो टू से करेंगे तो नहीं होगा, वन देने से वन जीरो सिक्स आएगा, तो टेन में से सिक्स क्या तो फोर, ये जीरो और यहाँ पे वन, ऑटोमेटिक जीरो आ गया, तो नाइन से जाएगा ये, है ना, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, नाइन वन ज़ा नाइन, तो लगभग फोर्टीन पॉइंट टू आएगा आंसर, है ना। फोर्टीन पॉइंट वन नाइन मतलब फोर्टीन पॉइंट टू, लगभग इतना ईयर्स में, है ना। Therefore the required, therefore the time in which the amount becomes double is 14.2 years. Book में इसका आंसर दिया है 17.7 दिया है, ठीक है, जो कि गलत है। क्यों? इसको आप कैलकुलेटर के हेल्प से भी आप चेक कर सकते हो। सिंपल सा बात है, कैलकुलेटर में कैसे चेक करना है आपको, आप कैलकुलेटर में वन, वन पॉइंट जीरो फाइव लिखना, ठीक है, और टू दी पावर ऐसा वाला सिंबल लगाना और ये 14.2 लगा देना आप, ठीक है। तो आपको आंसर लगभग कितना मिलेगा, 1.999 ऐसा कुछ मिलेगा, यानी कि लगभग 2, ठीक है। लेकिन आप अगर 17.7 रखोगे यहाँ पे तो आपको 2 नहीं मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। तो बुक का आंसर गलत है, आंसर 14.2 ही सही है, ठीक है। अब 11 का बी देखो, अमाउंट दिया गया है, टाइम दिया गया है, रेट दिया गया है, हम लोग को प्रिंसिपल निकालना है, ठीक है। तो अमाउंट है 12,000, प्रिंसिपल पता नहीं, वन प्लस रेट फाइव है बाई हंड्रेड और एन कितना है फिफ्टीन है, तो ये हो जाएगा 12,000 पी और hundred into one hundred plus five यानी कि hundred five divided by hundred to the power fifteen, ये हो जाएगा 12,000 पी ये हो जाएगा 1.05 क्योंकि नीचे दो जीरो है, है ना, टू द पावर 15। अभी दोनों साइड लॉग लेते हैं तो log 12,000 equal to log P plus log 1.05 to the power 15, क्योंकि ये दो क्या है इंटू में तो प्लस में आएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट में हम लोग लिख सकते हैं log 12 into ten to the power 3 equal to log P plus 15 log 1.05, ठीक है। तो ये हो जाएगा log 12 plus log 10 to the power 3, ये जो पावर है सामने आ जाएगा यहाँ पे, और log 10 का वैल्यू कितना होता है 1 equal to log P plus 15। अभी लॉग टेबल से इसका वैल्यू देखो आप, मेन वैल्यू कितना है 10 और डिफरेंस कितना है 5, यानी कि 10 और 5, 10 और 5, वैल्यू कितना है 0.0212। अभी लॉग 12 को कैसे लिख सकते हैं हम लोग, 3 into two to the power two, यानी कि थ्री फोर ज़ा twelve प्लस थ्री वन ज़ा कितना होगा 3 equal to log P plus, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो आप, 0.0212 को 15 से मल्टीप्लाई करो तो टेन वन कैरी फाइव वन ज़ा फाइव सिक्स फाइव टू ज़ा टेन, तो ये हो जाएगा टू वन टू, तो जीरो एट वन थ्री यहाँ पे पॉइंट आएगा, यानी कि point three one eight zero. अब ये हो जाएगा log three plus log two to the power two plus three, है ना, इसको इधर लेके आते हैं point three one eight zero equal to log P. अभी लॉग थ्री का वैल्यू कितना है point four seven seven one, यहाँ पे अप्रोक्स वैल्यू नहीं लिख सकते क्योंकि यहाँ पे जो पावर है वो बहुत बड़ा है, ठीक है, तो हम लोग अप्रोक्स वैल्यू नहीं लिख सकते हैं, पावर बहुत बड़ा है। प्लस ये टू सामने आ जाएगा, लॉग टू का वैल्यू है point three zero one zero plus three minus point three one eight zero equal to log P. अब ये हो जाएगा point four seven seven one plus point six zero two zero plus three minus three point three one eight zero equal to log P, ठीक है। अभी इन तीनों को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो जीरो प्लस वन कितना होगा वन, टू प्लस सेवन कितना होगा नाइन, और जीरो प्लस सेवन कितना होगा सेवन, सिक्स प्लस फोर कितना होगा टेन, ठीक है। अब यहाँ पे तो वन आ गया और यहाँ पे कितना है थ्री, यानी कितना हो जाएगा ये फोर हो जाएगा, minus point three one eight zero equal to log P, यानी कि लॉग पी का वैल्यू कितना आएगा देखो आप, एलेवन में सॉरी वन में से जीरो गया तो कितना आएगा वन आएगा, नाइन में से एट गया तो वन, और सेवन में से वन गया तो कितना आएगा सिक्स, ठीक है, टेन में से थ्री गया तो सेवन, और यहाँ पे कितना बचा थ्री, यानी कि three point seven six one one. मैं इसको इधर सॉल्व करता हूँ, ठीक है, तो log P equal to three point seven six one one, दोनों साइड एंटी लॉग लेते हैं तो एंटी लॉग और लॉग कैंसिल होकर सिर्फ क्या बचेगा पी बचेगा, और इधर एंटी लॉग Three point seven six one one, ठीक है। अभी एंटी लॉग निकालते वक्त हम लोग सिर्फ पॉजिटिव डेसिमल पार्ट को ही कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो एंटी लॉग टेबल से आप देखो मेन वैल्यू कितना है 76, डिफरेंस 1 है और मीन डिफरेंस कितना है 1, तो 76 1 1, तो इन दोनों को ऐड करो, तो इन दोनों को ऐड करने में कितना मिलेगा 5 7 6 9। अभी कैरेक्टरिस्टिक कितना है 3 है, यानी कि डेसिमल को कहाँ पे होना पड़ेगा, यहाँ पे होना पड़ेगा, क्योंकि जब इसको, आ, जब इसको आप स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करोगे तो <clears throat> क्या मिलेगा 5.769 into ten to the power three, ठीक है। और कैरेक्टरिस्टिक कितना है 3 तो है, ठीक है। तो प्रिंसिपल लगभग कितना मिलेगा, कितना, कितना होगा प्रिंसिपल, लगभग इतना है 5769, ठीक है। अभी Question number 12 देखो, फोर बाई थ्री पाई का वैल्यू कितना है 3.142 और आर हम लोग को निकालना है और वॉल्यूम ऑलरेडी दिया है कितना है 15.5, ठीक है। अभी नेक्स्ट टाइम में क्या करते हैं, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं इधर, ठीक है, और ये दोनों को नीचे लेके आते हैं, यानी कि R cube is equal to, है ना, ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो 15.5 इंटू थ्री और ये और ये दोनों नीचे आ जाएगा 4 इंटू थ्री पॉइंट वन फोर टू, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई करने में कितना होगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और ये फोर्टी सिक्स, यानी कि फोर्टी सिक्स पॉइंट फाइव और ये फोर टू ज़ा एट, ये फाइव सिक्स और ये, ठीक है, सॉरी ये डेसिमल यहाँ पे होगा, ठीक है। तो अभी क्या करते हैं, ये इसको 46.5, इसको थोड़ा अप्रोक्सीमेट वैल्यू लेते हैं ना, कैलकुलेशन करने में इजी होगा, 12.6 लेते हैं इसको, ठीक है। तो ये डेसिमल और ये डेसिमल कट जाएगा, ठीक है। तो 465 को 126 से क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो 3 से ट्राई करते हैं, थ्री सिक्स एटीन वन कैरी थर्टी सिक्स थर्टी सेवन, तो 15 में से 8 गया तो 7 और 15 में से 7 गया तो 8, 87 मिलेगा, पॉइंट देने पे 0 आएगा। अभी 6 से ट्राई करते हैं, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स थ्री कैरी और ये सिक्स ट्वेल्व सेवन टू एंड थ्री सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो 10 में से 6 गया तो 4, 6 में से 5 गया तो 1 और यहाँ पे 1 बचेगा। अब 0 ऑटोमेटिक आ गया, ठीक है। अभी 9 से ट्राई करते हैं, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर फाइव कैरी, नाइन ट्वेल्व ज़ा one zero eight and five one one three, ठीक है। तो यहाँ पे 6 आएगा, यानी कि ये लगभग कितना होगा 3.69, ठीक है। अभी यह आर क्यूब इक्वल टू कितना मिला हम लोग को 3.69। अभी दोनों साइड लॉग लेते हैं, तो log r to the power three equal to log three point six nine, ठीक है। ये जो 3 है तो सामने आ जाएगा 3 लॉग आर। अभी लॉग थर्टी सिक्स नाइन, मेन वैल्यू कितना है 36 और डिफरेंस कितना है 9, इसका वैल्यू आप लॉग टेबल से निकालो, मेन वैल्यू है थर्टी सिक्स और डिफरेंस कितना है नाइन, तो कितना मिलेगा five six seven zero, five six seven zero, और यहाँ पे पॉइंट भी होगा। अभी log r equal to point five six seven zero, ये जो थ्री है यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अभी इसको आप थ्री से डिवाइड करो, पॉइंट थ्री वन ज़ा थ्री, टू उधर गए तो ट्वेंटी सिक्स, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, टू उधर गए तो ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो इतना मिलेगा log r equal to zero point one eight nine. अभी दोनों साइड एंटी लॉग ले लो, तो एंटी लॉग और लॉग कैंसिल होकर सिर्फ क्या बचेगा, r equal to anti log zero point one eight nine. अभी एंटी लॉग निकलते वक्त हम लोग सिर्फ पॉजिटिव डेसिमल पार्ट को ही कंसिडर करते हैं। तो एंटी लॉग टेबल में आप देखो मेन वैल्यू कितना है एटीन और डिफरेंस कितना है नाइन, है ना, एटीन और नाइन कितना वैल्यू आता है one five four five, one five four five. अभी कैरेक्टरिस्टिक कितना है जीरो है, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक जीरो मतलब ये जो डेसिमल है ऑलरेडी स्टैंडर्ड फॉर्म में है, ठीक है। तो आर का वैल्यू कितना आता है one point five four five centimetre.